राम जी ने पूछा, हे मुनीश्वर, आदि अंत और मध्य से रहित जो पद है और जिसको जानना मुनियों के लिए कठिन है, वह पद मैंने पाया है। एक और द्वैत की कल्पना जो शास्त्रों और Veda ओं में कही है, वह मेरी मिट गई है। अब मैं परम शांत होकर निशंक हुआ हूँ। मुझको कोई दुख नहीं रहा। सब जगत मुझे आत्म रूप ही दिखता है। हे भगवन, अब मैंने जाना कि न कोई अविद्या है, न विद्या है, न सुख है और न दुख है। मैं सर्वदा अपने आत्म पद में स्थित हूँ। मैंने पाने योग्य पद पाया है, जो पहले भी प्राप्त था। जो कहते हैं कि हम उस पद को नहीं जानते, उनको भी वह प्राप्त है, परंतु वे अज्ञान से नहीं जानते। वह पद और किसी उपाय से नहीं जाना जा सकता, अपने आप जाना जाता है। यह भी नहीं है कि किसी साधन से जानिए और जानने योग्य और हो। वह तो आप ही बोध रूप है, न कोई भ्रांति है, न जगत है, सब आत्मा ही है। हे मुनीश्वर, अज्ञान और ज्ञान भी ऐसे हैं जैसे स्वप्न की सृष्टि हो, जैसे उसमें अंधकार दिखता है, उसका तब नाश होता है जब सूर्य उदय हो। जब स्वप्न से जाग उठे तब न अंधकार रहता है और न प्रकाश ही रहता है। वैसे ही आत्मपद में जागने से ज्ञान और अज्ञान दोनों का अभाव हो जाता है और द्वितीय की कल्पना मिट जाती है। जब संवेदन फुरता है तब जगत भासित होता है, परंतु जगत आत्मा से भिन्न नहीं है। जैसे आकाश और शून्यता में कुछ भेद नहीं, वैसे ही आत्मा और जगत में भेद नहीं है। जैसे शिला का भीतर जड़ीभूत होता है, वैसे ही आत्मा का रूप जगत है। जैसे जल और तरंग में भेद नहीं, वैसे ही आत्मा और जगत अभिन्न रूप है। हे मुनीश्वर, जिस पुरुष को इस प्रकार आत्मा में अहम प्रतीति हुई है, वह कार्य करता दिखता है तो भी निश्चय ही कुछ नहीं करता, और अशांत रूप दिखता है तो भी सदा शांत रूप है। हे मुनीश्वर, अज्ञान मध्याह्न का सूर्य है और जगत की सत्यता दिन है। जगत के भाव अभाव पदार्थ उसका प्रकाश हैं और तृष्णा मरुस्थल है, जिसमें अज्ञानी जीव पथिक हैं, उनको यह दिन और मार्ग निवृत्त नहीं होता। जो ज्ञानवान स्वभाव में स्थित हैं, उनको न संसार का सत्यता रूप दिन भासित होता है और न तृष्णा रूपी मरुस्थल दिखता है। वे संसार की ओर से सो रहे हैं। ऐसी अद्वैत सत्ता उनको प्राप्त हुई है, जहाँ सत्य और असत्य दोनों नहीं हैं। इस कारण उन्हें जगत की कल्पना नहीं भासित होती। हे मुनीश्वर, अब मैं जागा हूँ और सब जगत मुझको अपना ही दिखता है। मैं निर्वाण रूप, निराकार, निरीच्छ और स्वभाव सत्ता रूप हूँ। अब मुझको कोई दुख नहीं। हे मुनीश्वर, उस पद को मैंने पाया है जिसके पाने से तृष्णा कभी नहीं उपजती, जैसे पाषाण की शिला में प्राण नहीं जगते, वैसे ही मुझमें तृष्णा नहीं जगती। मुझको सब आत्म रूप ही भासित होता है। यह जो जीव है, उसमें जीवत्व कुछ नहीं है। जीवत्व भ्रांति सिद्ध है, सब आत्मस्वरूप है। मुझको तो निरालंब सत्ता अपनी ही भासित होती है। इत श्री योग वासिष्ठे निर्वाण प्रकरणे Ram विश्रांति वर्णनम नाम द्विशताधिक चतुःसप्ततितमः सर्गः। राम जी ने पूछा, हे मुनीश्वर, आत्मा में अनंत सृष्टि उपजती हैं। जैसे मेघ की बूंदों की गिनती नहीं होती, वैसे ही परमात्मा में सृष्टियों की गिनती नहीं हो सकती। जैसे एक रत्न की असंख्य किरणें होती हैं, वैसे ही परमात्मा में असंख्य सृष्टियाँ हैं। कई परस्पर मिलती और कई नहीं मिलती हैं, परंतु स्वरूप से सब एक रूप हैं। जैसे समुद्र में लहरें उठती हैं तो उनमें कई नूतन भिन्न-भिन्न और ही प्रकार की उठती हैं। कई परस्पर सदृश ज्ञात होती हैं और कई नहीं होती। और जैसे एक ही ज्वाला के बहुत दीपक होते हैं, उनमें कोई अन्योन्य परस्पर मिलते हैं और नहीं भी मिलते, पर परस्पर से एक रूप हैं। वैसे ही आत्मा में अनंत जगत फुरते हैं, परंतु सब परस्पर एक रूप हैं। यदि नाना प्रकार का जगत देख पड़ा तो उसमें वही रूप हुआ, और कोई कारण तो नहीं है। जैसे शून्य के आदि में निराकार सत्ता होती है और उसी से सूर्यादिक पदार्थ प्रकट होते हैं, सो वे भी वही रूप प्रकट भासित भी होते हैं, परंतु निराकार होते हैं। वैसे ही यह जगत भी अकारण निराकार है। हे मुनीश्वर, अब मैंने ज्यों का त्यों जाना है। जैसे स्वप्न में मरे हुए बोलते हैं, जीते हुए मृतक देख पड़ते हैं और सब पदार्थ विपरीत भासित होते हैं, परंतु जब जाग उठे तब सब ज्यों के त्यों दिखते हैं। वैसे ही मैं जाग उठा हूँ, अब मुझको विपर्यय नहीं भासित होता। यथा भूतार्थ मुझको अब सब आत्मा ही भासित होता है। हे मुनीश्वर, जो ज्ञानवान पुरुष हैं, वे परम समाधि में स्थित हैं, उनको उत्थान कदापि नहीं होता, अर्थात स्वरूप से भिन्न नहीं भासित होता। वे व्यवहार करते दिखते हैं, परंतु व्यवहार से रहित हैं, क्योंकि उनको कुछ अभिलाषा नहीं रहती। वे बिना अभिलाषा चेष्टा करते हैं, पर उनको हृदय से कुछ कर्तृत्व का अभिमान नहीं फुरता। इसी का नाम परम समाधि है। जब बोध की प्राप्ति होती है, तब कोई तृष्णा नहीं रहती और सब पदार्थ निरस हो जाते हैं, क्योंकि आत्मपद परमानंद रूप और तृष्णा से रहित है। उसी का नाम मोक्ष और निर्वाण है, जिसमें उत्थान कोई नहीं। हे मुनीश्वर, आत्मानंद ऐसा पद है जिसके आनंद की ओर ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र आदि सभी ज्ञानवानों की वृत्ति सदा दौड़ती है, संसार के पदार्थों की ओर नहीं दौड़ती। जिस पुरुष को शांत शीतल स्थान प्राप्त हुआ है, वह फिर ज्येष्ठ आषाढ़ की धूप नहीं चाहता।
कि मरुस्थल में दौड़े, वैसे ही ज्ञानवान की वृत्ति अन्य किसी आनंद की ओर नहीं जाती। हे मुनीश्वर, मैंने निश्चय किया है कि तृष्णा का सा ताप कोई नहीं और अतृष्णा की सी शांति कोई नहीं है। यदि कोई पुरुष परमेश्वर्य को प्राप्त हुआ हो, पर उसके हृदय में तृष्णा जलती हो तो वह कृपण, दरिद्री और आपदा का घर है। और जो निर्धन दिखता हो, परंतु उसके हृदय में तृष्णा न हो तो वह परमेश्वर्य से संपन्न और परम संपदा की खान है। बड़ा पंडित हो, परंतु तृष्णा सहित हो, उसे परम मूर्ख जानिए, उसको बोध की प्राप्ति कदापि न होगी। जैसे चित्र की अग्नि शीत को नहीं दूर करती, वैसे ही उसकी मूर्खता को पंडित भी नष्ट नहीं कर सकता। हे मुनीश्वर, सहस्त्रों में कोई बिरला पुरुष तृष्णा से रहित होता है। जैसे पिंजड़े में पड़ा सिंह पिंजड़े को तोड़कर निकले, वैसे ही कोई बिरला ही तृष्णा के जाल को तोड़कर निकल पाता है। जो पंडित स्वरूप का विचार कर वितृष्ण नहीं होता और अतीत होकर वितृष्ण नहीं होता तो वे पंडित और अतीत दोनों मूर्ख हैं। ज्यों-ज्यों तृष्णा को घटावेगा, त्यों-त्यों जागृत रूप बोध उदय होगा, और ज्यों-ज्यों रात्रि क्षीण होती है, त्यों-त्यों दिन का प्रकाश होता है, और ज्यों-ज्यों रात्रि की वृद्धि होती है, त्यों-त्यों दिन क्षीण होता है। वैसे ही ज्यों-ज्यों तृष्णा बढ़ती जाएगी, त्यों-त्यों बोध की प्राप्ति कठिन होगी, और ज्यों-ज्यों तृष्णा घटती जाएगी, त्यों-त्यों बोध की प्राप्ति सुगम होगी। हे मुनीश्वर, अब मैं उस पद को प्राप्त हुआ हूँ जो अच्युत, निराकार और द्वैत था, एक की कलना से रहित है। उस पद को मैंने आत्मरूप जाना है और अब मैं निशंक हुआ हूँ। जिस पद के पाने से कोई इच्छा नहीं रहती, वही परमानंद रूप आत्मपद है। इति श्री योग वासिष्ठे निर्वाण प्रकरणे Ram विश्रांति वर्णनम नाम द्विशताधिक पंचसप्ततितमः सर्गः। Vashishta जी बोले, हे Ram, बड़ा कल्याण हुआ जो तुम आत्मज्ञान पाकर जागे हो। ऐसे परम पावन वचन तुमने कहे हैं, जिनको सुनने से पाप का नाश होता है। ये वचन अज्ञान रूपी अंधकार के नाशक सूर्य हैं और तन मन के ताप का नाश करने वाली चंद्रमा की किरणें हैं। हे Ram, जो पुरुष अपने स्वभाव में स्थित है, उनकी व्यवहार और समाधि में एक ही दशा होती है। वे अनेक प्रकार की चेष्टा करते भी देख पड़ते हैं, परंतु उनके निश्चय में कर्तृत्व का अभिमान नहीं जगता। वे सदा परम ध्यान में स्थित हैं। जैसे पत्थर की शिला में स्पंदन नहीं जगता, वैसे ही उनको कुछ कर्तृत्व बुद्धि नहीं उपजती, क्योंकि उनके हृदय में देहाभिमान नहीं रहा है और वे चिन्मात्र स्वरूप में स्थित हुए हैं। वह आत्मपद परम शांत रूप और द्वैत कलना से रहित एक है। ऐसा जो पद है, उसे ज्ञानवान आत्मज्ञान से जानता है। इसी को निर्वाण और इसी को मोक्ष कहते हैं। हे Ram, ऐसा जो पद है, उसमें मैं सदा स्थित हूँ। ब्रह्मा, विष्णु आदि जो ज्ञानवान हैं, वे भी उसी पद में स्थित हैं। वे नाना प्रकार की चेष्टा करते भी दिखते हैं, परंतु सदा शांत रूप हैं। उनको क्रिया और समाधि में एक ही आत्म पद का निश्चय रहता है। जैसे वायु स्पंदन और निस्पंद में एक ही है और जल और तरंग ठहरने में एक ही है, वैसे ही ज्ञानी दोनों में सम है। जैसे आकाश और शून्यता में भेद नहीं, वैसे ही आत्मा और जगत में भेद नहीं है। राम जी ने पूछा, हे भगवन, तुम्हारी कृपा से मुझको कोई कलना नहीं फुरती। ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र से लेकर तृण तक जो जगत है, वह सब मुझको आकाश रूप भासित होता है। सर्वदा सब प्रकार मैं अपने आप में स्थित अच्युत और अद्वैत रूप हूँ। मुझमें जगत की कलना कोई नहीं। चित्त संवेदन द्वारा मैं ही जगत रूप भासित होता हूँ, पर स्वरूप से कभी चलायमान नहीं होता। मैं अचेत्य चिन्मात्र स्वरूप हूँ, अपने से भिन्न मुझको कुछ नहीं भासित होता। वशिष्ठ जी बोले, हे राम, मैं जानता हूँ कि तुम जागे हो, परंतु अपने दृढ़ बोध के लिए मुझसे फिर प्रश्न करो कि यह जगत है नहीं तो दिखता क्या है? राम बोले, हे भगवन, मैं तुमसे तो तब पूछूँ जो मुझको जगत का आकार दिखता हो। मुझको तो जगत कुछ दिखता ही नहीं। जैसे संकल्प का अभाव होने पर संकल्प की चेष्टा भी नहीं भासित होती, जैसे बाजीगर की माया का अभाव होने पर बाजी नहीं रहती, अथवा स्वप्न के अभाव होने पर स्वप्न की सृष्टि नहीं दिखती और भविष्यत कथा में पुरुष नहीं भासित होते, वैसे ही मुझको जगत नहीं दिखता। तब फिर मैं किसका संशय उठाऊं? आदि में जो संवेदन फुरा है, वह विराट पुरुष होकर स्थित हुआ है और उसी ने आगे देश, काल, पदार्थ, स्थावर जंगम जगत को रचा है। उसी के समस्त शरीर का नाम विराट है। जैसे स्वप्न का पर्वत हो, वैसे ही यह विराट पुरुष आकाश रूप है। जब वह आप ही आकाश रूप है, तब उसका रचा जगत मैं क्यों पूछूँ? जैसे स्वप्न की मृत्तिका आकाश रूप है, अर्थात जो उपजी ही अनुपजी है, तो उसके पात्रों को मैं क्यों पूछूँ? इसलिए न कोई विराट है और न उसका जगत है। मिथ्या ही विराट है और मिथ्या ही उसकी चेष्टा है। केवल आत्मसत्ता अपने आप में स्थित है, न कोई जगत है और न कोई उसका विराट है। जैसे स्वप्न का पर्वत आभास मात्र होता है, वैसे ही यह जगत आकार दिखता है। जैसे बीज से वृक्ष होता है, वैसे ही ब्रह्म से जगत प्रकट हुआ है।
बल्कि यह भी कैसे कहिए, बीज तो साकार होता है और उसमें वृक्ष का सद्भाव रहता है, जो परिणाम से वृक्ष होता है। पर आत्मा ऐसे कैसे हो? वह तो निराकार है और उसमें जगत नहीं है, क्योंकि वह निर्विकार, अद्वैत और निर्वेद है। उसको जगत का कारण कैसे देखिए? न कोई जागृत है, न स्वप्न है और न सुषुप्ति है। ये अवस्थाएँ भी आकाश मात्र हैं। आत्मा परिणाम भाव को नहीं प्राप्त होता, वह तो सदा अपने आप में स्थित है। हे मुनीश्वर, मैं, तुम, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी सब आकाश रूप हैं और अब मुझको सब आत्मा ही भासित होता है। हे मुनीश्वर, एक सविकल्प ज्ञान है और दूसरा निर्विकल्प ज्ञान, सो वह आकाश सदृश अचैत्य चिन्मात्र है, जो दृश्य के संबंध से रहित है, उसे आकाश सा निर्मल जानो, वही निर्विकल्प ज्ञान है। जिनको यह ज्ञान प्राप्त हुआ है, वे महापुरुष हैं, उनको मेरा नमस्कार है, और जिनको दृश्य का संयोग है, वे सविकल्प ज्ञानी हैं, वे संसारी हैं और उनको विषमता सहित जगत भिन्न-भिन्न दिखता है, परंतु तो भी भिन्न कुछ नहीं है। जैसे समुद्र में नाना प्रकार के तरंग उठते हैं, वे सभी जल स्वरूप होते हैं, वैसे ही भिन्न-भिन्न जीव और उनका ज्ञान है, तो भी मुझको अपना ही रूप भासित होता है। जैसे अवयवी को सब अंग अपने ही लगते हैं, वैसे ही सब जगत मुझको अपना ही केवल अद्वैत रूप भासित होता है और जगत की कोई कलना नहीं फुरती। जैसे स्वप्न से जागे को स्वप्न की सृष्टि नहीं फुरती, कल्पना से रहित आप ही अद्वैत भासित होता है, वैसे ही मुझको जगत कल्पना से रहित अपना ही आप भासित होता है। हे मुनीश्वर, निगम आदि जो शास्त्र में उनका उल्लंघन कर मैंने ये वचन कहे हैं, परंतु जो मेरे हृदय में है वही कहा है। जो कुछ हृदय में होता है वही बाहर वाणी से कहा जाता है। जैसे जो बीज बोया है उसी का अंकुर निकलता है, बीज के बिना अंकुर नहीं निकलता। वैसे ही जो कुछ मेरे हृदय में है वही वाणी से कहता हूँ। यह विद्या सब प्रमाणों से सिद्ध है। हे मुनीश्वर, जिसको यह दशा प्राप्त होती है वही इसे जानता है और कोई नहीं जान सकता। जैसे जिसने मद्यपान किया है उसकी उन्मत्तता को जानता है और कोई नहीं जान सकता, वैसे ही जो ज्ञानवान है वही आत्मरस को जानता है और कोई नहीं जानता। उस आत्मरस के पाने से फिर कोई कल्पना नहीं रहती। हे मुनीश्वर, मैं आत्मा, अजन्मा, अविनाशी और परम शांत रूप हूँ। उभय एक की कल्पना से रहित अचेत चिन्मात्र हूँ। जगत रूप हुए की तरह भी मैं भासित होता हूँ, पर निराभास हूँ। मुझमें आभास की कोई वस्तु नहीं, क्योंकि निराकार हूँ। इस प्रकार मैंने अपने को यथार्थ चिन्मात्र जाना है। इति श्री योग वासिष्ठे निर्वाण प्रकरणे Ram विश्रांति वर्णनम नाम द्विशताधिक षट्सप्ततितमः सर्गः। वाल्मीकि जी बोले, हे भरद्वाज, इस प्रकार कहकर रामचंद्र एक मुहूर्त भर चुप हो गए, अर्थात उन्होंने परमात्म पद में विश्रांति पाई। उनकी इंद्रियों की और मन की वृत्ति का आत्म पद में उपशम हुआ। उसके उपरांत जानबूझकर कमल नयन Ram ने लीला के लिए यूँ प्रश्न किया, हे संशय रूपी मेघ के नाशक शरत काल, मुझको एक हल्का सा संशय हुआ है, उसे दूर करो। हे मुनीश्वर, आत्मपद अव्यक्त और अचिंत्य है, अर्थात इंद्रियों का और मन का विषय नहीं है। वह मन के चिंतन में भी नहीं आता। जो बड़े महापुरुष हैं, वे भी उसे वाणी से कह नहीं सकते। तो ऐसा अचेत चिन्मात्र आत्म तत्व शास्त्र से कैसे जाना जा सकता है? शास्त्र तो अविच्छेद प्रतियोगी करके कहते हैं, सो वह सविकल्प है, पर सविकल्प से निर्विकल्प पद कैसे जाना जाता है? उसे फिर गुरु और शास्त्र से कैसे जानिए? विकल्प रूप शास्त्र हैं, उनमें भी सार अर्थ मिलता है, परंतु विकल्प परिच्छेद प्रतियोगी जो उसके साथ हैं, उनसे सर्वात्मा क्यों कर जानिए? वशिष्ठ जी बोले, हे Ram, वह न गुरु और शास्त्र से जाना जाता है और न गुरु और शास्त्र के बिना भी जाना जाता है। हे Ram, नाना प्रकार के जो विकल्प रूप शास्त्र हैं, उनसे निर्विकल्प रूप कैसे जानता है? सो यह भी सुनो। हे Ram, व्यवधान देश के कीटक जाति के कुछ लोग थे जो गृहस्थी में रहते थे। निदान एक समय उन पर आपदा पड़ी और वे चिंता से दुर्बल होने लगे। उन्हें भोजन भी नहीं जुड़ता, जैसे वसंत ऋतु की मंजरी ज्येष्ठ आषाढ़ की धूप से सूख जाती है, जैसे जल से निकला कमल सूख जाता है, वैसे ही कीटक संपदा रूपी जल से निकलकर आपदा रूपी धूप से सूख गए। तब उन्होंने विचार किया कि किसी प्रकार हमारा पेट भरे, इसलिए हम वन में जाकर लकड़ी चुनें, जिससे हमारा कष्ट दूर हो। हे Ram, यूँ विचार कर वे वन में गए और लकड़ियाँ ले आए। इसी प्रकार वे लकड़ियाँ ले आते और बाजार में बेचकर पेट भरते थे। जब कुछ काल व्यतीत हुआ, तब उनमें से किसी एक ने चंदन की लकड़ी पहचानी और उनसे विशेष द्रव्य पाया। इसी प्रकार एक को ढूंढते ढूंढते रत्न प्राप्त हुए। इस प्रकार उनको विशेष ऐश्वर्य प्राप्त हुआ, इसलिए उन्होंने लकड़ी बेचना छोड़ दिया। वे फिर यह सोचकर और स्थान ढूँढने लगे कि रत्न से भी विशेष कुछ फायदा मिले। वन की पृथ्वी को खोदते-खोदते उनको चिंतामणि मिली, इसलिए वे बड़े ऐश्वर्यशाली हो गए। जैसे ब्रह्मा इंद्रादिक हैं, वैसे ही हो गए। हे Ram, जिन्होंने उद्यम करके वन का सेवन किया था, उनको बड़ा सुख प्राप्त हुआ। लकड़ियाँ उठाते-उठाते उनका उदर पूर्ण हुआ और दुख निवृत्त हुआ। जिनको चंदन की लकड़ी प्राप्त हुई, उनका उदर पूर्ण होने से और भी संताप मिटे, और जिनको चिंतामणि प्राप्त हुई, उनके सब संताप मिट गए और वे परम ऐश्वर्यमान हुए। परंतु सबको वन से प्राप्त हुआ और जो वन के निकट उद्यम करने न गए, घर ही बैठे रहे, उन्होंने दुखित होकर प्राणों को त्याग दिया, परंतु सुख न पाया। इत श्री योग वासिष्ठे निर्वाण प्रकरणे चिंतामणि प्राप्तिर्नाम द्विशताधिक सप्तसप्ततितमः सर्गः। राम जी ने पूछा, हे भगवन, यह जो तुमने कीटक का वृतांत कहा, उसका तात्पर्य मैंने कुछ न जाना। वे कीटक कौन-कौन थे, वह वन क्या था और आपदा क्या थी, सो कृपा करके प्रकट करो। वशिष्ठ जी बोले, हे राम, ये सब जीव जो तुम देखते हो वे कीटक हैं, उन पर अज्ञान रूपी आपदा पड़ी है। आध्यात्मिक, आधिभौतिक और आधिदैविक तापों की चिंता से वे जलते हैं। आध्यात्मिक काम क्रोधादिक मानस दुख हैं। वात, पित्त, कफ आदिक आधिभौतिक देह के दुख हैं और आधिदैविक वे दुख हैं जो ग्रहों से अनिच्छित प्राप्त होते हैं। हे राम, उनमें प्रयत्न करके जो जीव शास्त्र रूपी वन में गए वे सुखी हुए और जो अर्थी सुख के निमित्त शास्त्र रूपी वन को सेवते रहे उनको सत्य कर्म रूपी लकड़ियाँ प्राप्त होती हैं, जिनसे नरक रूपी उदर पूर्ति का जो दुख था वह निवृत्त होता है और वे स्वर्ग रूपी सुख पाते हैं। फिर शास्त्र रूपी वन का सेवन करते-करते उपासना रूपी चंदन वृक्ष प्राप्त होता है, उससे और दुख भी निवृत्त होते हैं और वे विशेष सुख पाते हैं। जब जीव अपने इष्ट देव की सेवा करता है तब स्वर्गादिक विशेष सुख पाता है और अपने स्थान को प्राप्त होता है। फिर जब शास्त्र रूपी वन को ढूंढता है तब विचार रूपी रत्न विशेष पाता है। जब सत्य असत्य का विचार प्राप्त होता है तब सब दुख नष्ट हो जाते हैं। यह जो सुख प्राप्त होता है वह शास्त्र से ही होता है। जैसे चंदन और लकड़ियाँ आदि पदार्थ वन में प्रकट थे और चिंतामणि गुप्त थी, वैसे ही शास्त्रों में धर्म, अर्थ और काम प्रकट हैं, पर ज्ञान रूपी चिंतामणि गुप्त है। जब जीव दूसरे शास्त्र रूपी वन को वैराग्य और अभ्यास रूपी यत्न से खोजे तब आत्मज्ञान रूपी चिंतामणि पाता है। हे राम, वन में ही उसने चिंतामणि पाई थी, क्योंकि वहाँ चिंतामणि का वन था, परंतु जब अभ्यास किया था तब पाई थी और उसी वन में पाई थी। वैसे ही गुरु और शास्त्र का भी जब मिट्टी के खोदने के समान अभ्यास करता है तब आप ही चिंतामणि सदृश आत्म प्रकाश होता है। जैसे मिट्टी के खोदने से चिंतामणि का प्रकाश नहीं उपजता, क्योंकि चिंतामणि तो पहले ही प्रकाश रूप थी, खोदने से केवल आवरण दूर हुआ, तब आप ही निकल आई। वैसे ही गुरु और शास्त्र के वचनों के अभ्यास से अंतःकरण जब शुद्ध होता है तब आत्मसत्ता स्वतः प्रकट होती है। गुरु और शास्त्र हृदय की मलिनता दूर करते हैं और जब मलिनता दूर होती है, तब आत्मसत्ता स्वाभाविक प्रकाशित होती है। इससे गुरु और शास्त्रों से मलिनता दूर होती है, परंतु इनकी कल्पना भी द्वैत में होती है। वह कल्पना द्वैत संसार का नाश करने वाली है। परमार्थ की अपेक्षा शास्त्र और गुरु भी द्वैत कल्पना है, और अज्ञानी की अपेक्षा गुरु और शास्त्र कृतार्थ करते हैं, और इनके अभ्यास से जीव आत्मपद पाता है। प्रथम अज्ञानी शास्त्र का भोग के निमित्त सेवन करते हैं और शास्त्र में भोग का अर्थ जानते हैं। जैसे लकड़ियों के लिए वे कीटक वन का सेवन करते थे। शास्त्र में सब कुछ है, जैसा जिसको रुचि के अनुसार अभ्यास होता है, वैसे ही पदार्थ उसको उससे प्राप्त होते हैं। शास्त्र एक ही है, परंतु पदार्थों में भेद है। जैसे पौड़े के रस से गुड़, शक्कर और मिश्री बनती है, वैसे ही शास्त्र एक है, उसमें पदार्थ भिन्न-भिन्न हैं। जिस जिस अर्थ के पाने के लिए कोई यत्न करेगा, उसी को पावेगा। शास्त्र में भोग भी है और मोक्ष भी है। अज्ञानी भोग के निमित्त यत्न करते हैं, परंतु वे भी धन्य हैं, क्योंकि शास्त्र का तो सेवन करने लगे। उन्हें कभी किसी काल में आत्मपद रूपी चिंतामणि भी प्राप्त होगी, परंतु आत्मपद पाने के लिए ही शास्त्र श्रवण करना चाहिए। सुन-सुन कर अभ्यास द्वारा आत्मपद प्राप्त होगा। आत्मपद पाने पर सब ओर समभाव होगा। जैसे सूर्य के उदय होने पर सब ओर प्रकाश फैल जाता है, वैसे ही जब सब ओर समता प्रकाशित होगी, तब सुषुप्ति की सी स्थिति होगी, अर्थात द्वैत और एक की कलना भी शांत हो जाएगी और अनुभव अद्वैत में जागृत होगी। परंतु यह संतों के संग और शास्त्रों के विचार अभ्यास द्वारा होगा। जो जन संसार समुद्र से पार करने वाले परोपकारी हों, वे ही संत जन हैं। उनके संग से आत्मपद प्राप्त होगा। हे राम, गुरु और शास्त्र नेति नेति कहकर जानते हैं, अर्थात अनात्म धर्म का निषेध करके आत्म तत्व शेष रखते हैं। जब अनात्म धर्म का त्याग करोगे, तब आत्म तत्व शेष रहेगा। उसको जान लोगे तो उसके जानने पर और कुछ जानना नहीं रह जाएगा। उसके जानने में यत्न भी कुछ नहीं, केवल आवरण दूर करने के लिए यत्न है। जैसे सूर्य के आगे बादल आता है तो सूर्य नहीं दिखता, इसलिए बादलों को दूर करने का यत्न करना चाहिए। सूर्य के प्रकाश के निमित्त यत्न नहीं चाहिए। जब बादल दूर होते हैं तब स्वाभाविक ही सूर्य प्रकाशित होता है। वैसे ही गुरु और शास्त्र के यत्न से जब अहंकार रूपी आवरण दूर होते हैं तब सुप्रकाश आत्मा चमकता है। सात्विक गुणी को जो गुरु और शास्त्र हैं, उनसे जब रज और तम गुणों का अभाव होता है, तब परम अनुभव ज्योति आत्मा अकस्मात प्रकाशित होता है।
जब वह प्रकाश हुआ, तब उससे जीव उन्मत्त हो जाता है और अद्वैत रूपी संसार की कल्पना नहीं रहती। जैसे सुंदर स्त्री को देखकर कामी पुरुष उन्मत्त हो जाता है और संसार की सुरति भूल जाती है, वैसे ही ज्ञानी आत्मपद को पाकर उन्मत्त होता है और संसार की सुरति उसे भूल जाती है। वह परम ऐश्वर्यवान होता है। उसका साधन केवल शास्त्र का विचार है। उनके सेवन से चिंतामणि पाने का जो दृष्टांत कहा है, उसे इस प्रकार जान लेना। इति श्री योग वासिष्ठे निर्वाण प्रकरणे गुरु शास्त्रोपमान वर्णनम नाम द्विशताधिकाष्ट सप्ततितमः सर्गः। वशिष्ठ जी बोले, हे राम, यह संपूर्ण सिद्धांत मैंने तुमसे विस्तार पूर्वक कहा है। इसको सुनने और बारंबार विचारने से मूढ़ भी निरावरण होंगे। फिर उत्तम पुरुष के निरावरण होने में क्या आश्चर्य है? हे राम, यह मैं भी जानता हूँ कि तुम विदित Veda हुए हो। प्रथम मैंने उत्पत्ति प्रकरण में तुमसे कहा है कि जगत की उत्पत्ति चित्त संवेदन से हुई है। फिर स्थिति प्रकरण में कहा है कि जगत की स्थिति इस प्रकार हुई है। उत्पत्ति यह कि चित्त संवेदन के फुरने से जगत उपजा है और संवेदन फुरने की दृढ़ता से ही उसकी स्थिति हुई है। उसके उपरांत उपशम प्रकरण में कहा है कि मन इस प्रकार स्फुरण रहित होता है। जब चित्त का उपशम हुआ, तब परम कल्याण हुआ। मन के फुरने का नाम संसार है। जब मन का उपशम हो जाता है, तब संसार की कल्पना मिट जाती है। यह सब विस्तार पूर्वक कहा है, परंतु अब जानता हूँ कि तुम बोधवान हुए हो। हे राम, मैंने तुमसे पहले भी आत्मज्ञान का उपाय कहा है और जिनको ज्ञान प्राप्त हुआ है, उनके लक्षण भी कहे हैं। अब फिर भी संक्षेप से कहता हूँ। प्रथम बाल अवस्था में संत जनों का संग करना और सत शास्त्रों को विचारना चाहिए। इस शुभ आचार से अभ्यास द्वारा जब आत्मपद की प्राप्ति होती है, तब समता होती है और मनुष्य सबका सुहृद हो जाता है। सौहार्द परमानंद का जनक है और जननी की तरह सदा संग रहता है। जैसे सुंदर पुरुष को देखकर उसकी स्त्री प्रसन्न होती है और उसके लिए प्राण देना भी स्वीकार करती है, पर उस पुरुष को नहीं त्यागती, वैसे ही जिस ज्ञानवान पुरुष की ब्रह्म लक्ष्मी से सुंदर कांति है, उसको समता, मुदिता और सुहृदता रूपी स्त्री नहीं त्यागती, सदा उसके हृदय रूपी कंठ में लगी रहती है और वह पुरुष सदा प्रसन्न रहता है। हे राम, जिसको देवताओं का राज्य प्राप्त होता है, वह भी ऐसा प्रसन्न नहीं होता, और जिसको सुंदर स्त्रियाँ प्राप्त होती हैं, वह भी ऐसा प्रसन्न नहीं होता।
जैसे ज्ञानवान प्रसन्न होता है। हे Ram, समता तो द्विधा रूपी अंधकार का नाशक सूर्य है। वह तीनों ताप रूपी उष्णता का नाश करने को पूर्णमासी का चंद्रमा है। सुहृदता और समता सौभाग्य रूपी जल का नीचा स्थान है। जैसे जल नीचे स्थान में स्वाभाविक ही चला जाता है, वैसे ही सुहृदता में सौभाग्य स्वाभाविक होता है। जैसे चंद्रमा की किरणों के अमृत से चकोर तृप्त होता है, वैसे ही आत्मा रूपी चंद्रमा की समता और सुहृदता रूपी किरणों को पाकर ब्रह्मादिक चकोर तृप्त होकर आनंदित होते और जीते हैं। हे Ram, वह ज्ञानवान ऐसी कांति से पूर्ण है जो कभी क्षीण नहीं होती। पूर्णमासी के चंद्रमा में भी उपाधि दिखती है, परंतु ज्ञानवान के मुख में वैसी भी उपाधि नहीं। जैसी उत्तम चिंतामणि की कांति होती है, वैसी ही ज्ञानवान की कांति होती है। जो राग द्वेष से कभी क्षीण नहीं होती, वह सदा प्रसन्न रहता है। हे Ram, समता ही मानो सौभाग्य रूपी कमल की खान है। समदृष्टि पुरुष ऐसे आनंद के लिए जगत में विचरता है और प्राकृत आचार को करता है। वह भोजन करता है, ग्रहण करता है या कुछ लेता देता है। सब लोग उसके कर्तृत्व की स्तुति करते हैं। हे Ram, ऐसा पुरुष ब्रह्मादिक का भी पूजनीय है। सभी उसका मान करते हैं, सब उसके दर्शन की इच्छा करते हैं और दर्शन करके प्रसन्न होते हैं। जैसे सूर्य के उदय होने पर सूर्यमुखी कमल खिल आते हैं और सब हुलास को प्राप्त होते हैं, वैसे ही उसका दर्शन करके सब आह्लादित होते हैं। वह शुभ आचार ही करता है। जो कुछ अन्यथा भी कर बैठता है तो भी लोग उसकी निंदा नहीं करते, क्योंकि वे जानते हैं कि यह समदर्शी है। समता से वह सबका सुहृद होता है, शत्रु भी उसके मित्र हो जाते हैं। जिनमें समता भाव उदय हुआ है, उनको अग्नि जला नहीं सकती, जल नहीं डुबा सकता और वायु नहीं सुखा सकती। वह जैसी इच्छा करे, वैसी ही सिद्धि होती है। हे Ram, जिसको समता प्राप्त हुई है, वह पुरुष निरूपम हो जाता है और उसको कोई संसार की उपमा नहीं दे सकता। जिसको समता नहीं प्राप्त हुई, वह सबके संग सुहृदता का अभ्यास करे तो जो उसका शत्रु हो, वह भी मित्र हो जाता है, क्योंकि अभ्यास के दृढ़ता से शत्रु भी मित्र दिखने लगते हैं। जो सब में समता का अभ्यास करता है, वही दृढ़ होता है और समता भाव से कभी चलायमान नहीं होता। हे Ram, एक राजा था, उसने अपने शरीर का मांस काटकर भूखे को दिया, परंतु समता से चलायमान न हुआ, ज्यों का त्यों रहा। एक पुरुष को उसकी पुत्री अति प्यारी थी, उसने उसे किसी को दिया जिसने शत्रु को दे दी, परंतु वह ज्यों का त्यों रहा।
एक और राजा था जिसकी स्त्री अति प्यारी थी, पर उसने उसका व्यभिचार सुना और मार डाला, परंतु समता रूप धर्म को न त्यागा। हे राम, जब राजा के घर में मंगल उत्सव होता है, तब वह अपने नगर को भूषणों और वस्त्रों से सजाता और प्रसन्न होता है। यही अवस्था राजा जनक की देखी थी। एक समय उन्होंने सब स्थानों को अति प्रज्वलित अग्नि से जलते देखा, पर अपने समता भाव से चलायमान न हुए। एक और राजा था, उसने राज्य भी और को दे दिया और आप राज्य बिना विचरता रहा, परंतु समता भाव से चलायमान न हुआ। हे राम, एक दैत्य था, उसको देवताओं का राज्य मिला और फिर नष्ट भी हो गया, परंतु दोनों भावों में वह सम ही रहा। एक बालक था, उसने चंद्रमा को लड्डू जानकर फूंक मारी, परंतु वह ज्यों का त्यों रहा। हे राम, इसी प्रकार मैंने अनेक देखे हैं जिनको सम्यक आत्मज्ञान प्राप्त हुआ है और वे सुख दुख से चलायमान नहीं हुए। हे राम, ज्ञानी और अज्ञानी का प्रारब्ध भोग तुल्य है, परंतु अज्ञानी राग द्वेष से तपता है और ज्ञानी दृढ़ समझ के कारण संतप्त नहीं होता। सब अवस्थाओं में उसको समभाव होता है। जो फल आत्मपद का साक्षात होने से प्राप्त होता है, वह तप, तीर्थ, दान और यज्ञ से भी नहीं प्राप्त होता। जब अपना विचार उत्पन्न होता है, तब सब भ्रांति निवृत्त हो जाती है और सब जगत आत्मरूप ही दिखता है। इसी दृष्टि को लिए हुए ज्ञानी प्राकृत आचार में विचरते हैं, परंतु निश्चय में सदा निर्गुण हैं। राम जी ने पूछा, हे मुनीश्वर, ऐसी अद्वैत दृष्टि निष्ठा जिनको प्राप्त हुई है, उनको कर्म करने से क्या प्रयोजन है? वे त्याग क्यों नहीं करते? वशिष्ठ जी बोले, हे राम, जो पुरुष अद्वैत निष्ठ हैं, उनके हृदय से त्याग ग्रहण की भ्रांति चली जाती है। वे उस भ्रम से रहित होकर प्रारब्ध के अनुसार चेष्टा करते हैं। हे राम, जो कुछ स्वाभाविक क्रिया उनकी होती है, उसका त्याग वे नहीं करते। उसमें उनको ज्ञान प्राप्त हुआ है। वे आचार करते हैं और को ग्रहण नहीं करते और उसका त्याग नहीं करते। हे राम, जिनको गृहस्थी में ज्ञान प्राप्त हुआ है, वे गृहस्थी ही में रहते हैं और उसका त्याग नहीं करते, जैसे मैं हूँ। जिनको राज्य में ज्ञान प्राप्त हुआ है, वे राज्य ही में रहे हैं, जैसे तुम हो। जो ब्राह्मण को ज्ञान प्राप्त हुआ है तो वे ब्राह्मण ही के कर्मों में निष्ठ रहे हैं। इस प्रकार क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र जिस वर्णाश्रम में किसी को ज्ञान प्राप्त हुआ है, वह ही कर्म करता है। हे राम, कुछ ज्ञानवान गृहस्थी ही में रहे हैं, कुछ राज्य ही करते हैं, कुछ संन्यासी हो रहे हैं, कुछ वन में विचरते फिरते हैं, कुछ पर्वत कंदरा में ध्यानावस्थित हो रहे हैं, कुछ नगरों में रहते हैं, कुछ मथुरा, केदारनाथ, प्रयाग, जगन्नाथ इत्यादि तीर्थों में रहे हैं, कुछ देवता का पूजन, कुछ कर्म, कुछ तीर्थ और अग्निहोत्र करते हैं और कुछ मेरी जगह जप करते हैं, कुछ अस्ताचल पर्वत में, कुछ उदयाचल पर्वत में और कुछ मंदराचल, हिमाचल इत्यादि पर्वतों में विचरते रहे हैं, कुछ शास्त्र विहित कर्म करते रहे हैं, कुछ अवधूत हो रहे हैं, कुछ भिक्षा मांग मांग भोजन करते रहे हैं, कुछ कठोर वचन बोलते रहे हैं, कुछ अज्ञानी की तरह विचरते रहे हैं और कुछ विद्याध्ययन इत्यादि नाना प्रकार की चेष्टा करते रहे हैं, क्योंकि उनको ये चेष्टाएँ स्वाभाविक प्राप्त हुई हैं। ये यत्न से कुछ नहीं करते। हे राम, वे शुभ कर्म करें अथवा अशुभ कर्म करें, परंतु कोई क्रिया उनका बंधन नहीं करती। पर जो अज्ञानी हैं, वे जैसे कर्म करेंगे वैसे ही फल को भोगेंगे। जो पुण्य कर्म करेंगे तो स्वर्ग सुख भोगेंगे और पाप से नरक दुख भोगेंगे। जो कामना से रहित शुभ कर्म करेगा उसका अंतःकरण शुद्ध होगा, वह संतों के संग और सतशास्त्रों से शुद्ध होगा। हे राम, जो अर्ध प्रबुद्ध हैं, वे जो पाप करने लग जावें और आत्म अभ्यास त्याग दें तो वे दोनों मार्गों से भ्रष्ट हो जाते हैं, न स्वर्ग को जाते हैं और न आत्मपद को प्राप्त होते हैं। तप, दान, तीर्थादि के सेवन से भी आत्मपद नहीं प्राप्त होता। जब विचार उपजता है और आत्मपद का अभ्यास होता है, तभी आत्मपद मिलता है। और जब आत्मपद प्राप्त होता है, तब मनुष्य निशंक हो जाता है। चेष्टा व्यवहार करता भी दिखता है, पर उसका चित्त शांत हो जाता है। जैसे तांबे को जब पारस का स्पर्श कराइए, तब वह सुवर्ण हो जाता है। आकार उसका वैसा ही रहता है, परंतु तांबे के भाव का अभाव हो जाता है। वैसे ही जब चित्त को आत्मपद का स्पर्श होता है, तब चित्त शांत हो जाता है, परंतु चेष्टा उसी प्रकार होती है और जगत की सत्यता नष्ट हो जाती है। हे राम, अब तुम जागे हो और निशंक हुए हो, तुम्हारा राग द्वेष नष्ट हो गया है, तुम निर्विकार आत्मपद को प्राप्त हुए हो। जन्म, मृत्यु, बढ़ना, घटना, युवा और वृद्ध होना, इन सब विकारों से रहित आत्मपद को तुमने पाया है। सबका अधिष्ठान परम शुद्ध चैतन्य तुमको प्राप्त हुआ है। हे राम, जो कुछ मुझको कहना था वह तुमसे मैंने कहा। यह सार का सार आत्मपद है। जो कुछ जानने योग्य था वह तुमने जाना। इसके उपरांत न कुछ कहना रहा और न कुछ जानना रहा। यहीं तक कहना और जानना है। अब तुम निशंक होकर विचरो, तुमको कोई संशय नहीं रहा।
तुमने क्षय और अतिशय से रहित पद पाया है, अर्थात तुमने अविनाशी और सबसे उत्तम पद पाया है। वाल्मीकि जी बोले, हे साधु, मुनि शार्दूल वशिष्ठ जी जब इस प्रकार कहकर चुप हो रहे, तब सब सभा जो बैठी थी वह परम निर्विकल्प पद में स्थित हो गई। जैसे वायु से रहित कमल फूल पर भौरे स्थिर होते हैं, वैसे ही चित्त रूपी भ्रमर आत्मपद रूपी कमल के रस को लेते हुए स्थिर हो रहे। सबके सब ब्रह्म को जानकर ब्रह्मरूप हुए और ब्रह्म ही में स्थित हुए। जितने मृग निकट थे वे भी तृण खाना छोड़कर अचल हो गए। दूसरे पशु पक्षी भी सुनकर निस्पंद हो रहे। स्त्रियाँ जो बालकों संयुक्त चपल थीं, वे सुनकर जड़वत हो गईं। पहले जीवन मुक्त सिद्धों के गण मोक्ष का उपाय सुनने को आए थे। उन्होंने और देवता तथा सिद्धों ने तमाल, कदम्ब, पारिजात, कल्पवृक्ष इत्यादि दिव्य वृक्षों के फूलों की वर्षा की। नगाड़े, भेरी और शंख बजने लगे। सब लोग वशिष्ठ जी की स्तुति करने लगे। निदान बड़ा कोलाहल हुआ, जिससे दशों दिशा पूर्ण हो गईं। ऊपर से देवताओं और सिद्धों के नगाड़ों के शब्द हुए, जिनसे पर्वत गूंज उठे और दिव्य फूलों की ऐसी सुगंध फैली मानो पवन भी प्रसन्न हुआ है। तब सिद्धों ने कहा, हे वशिष्ठ जी, हमने भी अनेक मोक्ष के उपाय सुने और उच्चार कहे हैं, परंतु जैसा तुमने कहा है वैसा न पहले सुना है, न गाया है और न कहा है। जो तुम्हारे मुखारविंद से श्रवण किया है उससे हम परम सिद्धांत को जान गए हैं। इसके श्रवण से पशु, पक्षी और मृग भी कृतार्थ हुए हैं। फिर मनुष्यों का क्या कहना, वे तो कृतार्थ ही हुए हैं। निष्पाप ज्ञान पाकर वे अवश्य मुक्त होंगे। वाल्मीकि जी बोले, हे साधु, ऐसे कहकर उन्होंने फिर फूलों की वर्षा की और वशिष्ठ जी के चंदन का लेप किया। जब इस प्रकार वे पूजा कर चुके, तब और जो लोग निकट बैठे थे वे परम विस्मय को प्राप्त हुए कि ऐसा परम उपदेश वशिष्ठ जी ने किया। तब राजा दशरथ उठ खड़े हुए और हाथ जोड़कर वशिष्ठ जी को नमस्कार करके बोले, हे भगवन, तुम्हारी कृपा से हम छह ऐश्वर्यों से संपन्न हुए हैं। हे भगवन, तुमने संपूर्ण शास्त्र सुनाया है, जिसको सुनकर हम पूजनीय हुए हैं। इसलिए हे देव, हम तुम्हारा पूजन किस सामग्री से करें? ऐसा कोई पदार्थ पृथ्वी, आकाश और देवताओं के लोकों में भी नहीं दिखता जो तुम्हारी पूजा के योग्य हो। सब पदार्थ कल्पित हैं और जो सत्य पदार्थ से पूजा करें तो सत्य तुम ही से पाया है। इससे ऐसा पदार्थ कोई नहीं जो तुम्हारी पूजा के योग्य हो। तथापि अपनी-अपनी शक्ति के अनुसार हम पूजन करते हैं। तुम क्रोध न करना और हँसी भी न करना।
हे मुनीश्वर, मैं राजा दशरथ अपने अंतःपुर की सब स्त्रियाँ, अपने चारों पुत्र, अपने संपूर्ण राज्य और संपूर्ण प्रजा सहित जो कुछ मैंने लोक में यश पाया और परलोक के निमित्त पुण्य किया है, वह सब तुम्हारे चरणों में अर्पण करता हूँ। हे साधु, इस प्रकार कहकर राजा दशरथ वशिष्ठ जी के चरणों पर गिर पड़े। तब वशिष्ठ जी बोले, हे राजन, तुम धन्य हो जिनको ऐसी श्रद्धा है, परंतु हम तो ब्राह्मण हैं, हमको राज्य क्या करना है और हम राज्य का व्यवहार भी क्या जानें। कभी ब्राह्मण ने राज्य किया है? राजा तो क्षत्रिय ही होते हैं, इसलिए तुम ही राज्य कर सकोगे। यह जो तुम्हारा शरीर है उसे मैं अपना ही जानता हूँ और इन तुम्हारे चारों पुत्रों को मैं पहले ही से अपने जानता हूँ। मैं तो तुम्हारे प्रणाम से ही संतुष्ट हूँ। यह राज्य का प्रसाद मैंने तुमको ही दिया। फिर वाल्मीकि जी बोले, जब इस प्रकार वशिष्ठ जी ने कहा, तब राजा दशरथ ने फिर कहा कि हे स्वामी, तुम्हारे योग्य कोई पदार्थ नहीं है। तुम ब्रह्मांड के ईश्वर हो, बल्कि तुमसे ऐसे वचन कहते भी मुझको लज्जा आती है, परंतु योग्यता के निमित्त तुम्हारे आगे विनती की है। मैंने मोक्ष उपाय शास्त्र तुमसे श्रवण किया है, इसलिए अपनी शक्ति के अनुसार तुम्हारा पूजन करूँ। तब वशिष्ठ जी ने कहा, बैठो, और राजा बैठ गए। फिर राम ने निरभिमान होकर कहा, हे संशय रूपी तिमिर के नाशक सूर्य, तुम्हारा पूजन हम किस वस्तु से करें? घर में कोई पदार्थ अपना नहीं है। हे गुरुजी, मेरे पास और कुछ नहीं है, केवल एक नमस्कार ही है। ऐसे कहकर वे चरणों पर गिरे। उनके नेत्रों से जल बहने लगा। वे बार-बार उठते और आत्मानंद प्राप्ति के उत्साह से फिर गिर पड़ते थे। निदान जब वशिष्ठ जी ने कहा कि बैठ जाओ, तब राम जी भी बैठ गए। तभी लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, राजर्षि और ब्रह्मर्षि आदि सब अर्घ्यपाद्य से पूजन करने लगे। सबने फूलों की वर्षा की, जिससे वशिष्ठ जी का शरीर ढक गया। जब वशिष्ठ जी ने हाथ से फूल हटाए, तब मुख देख पड़ने लगा। जैसे बादलों के दूर होने पर चंद्रमा दिखता है, वैसे ही मुख दिखने लगा। फिर वशिष्ठ जी ने व्यास, वामदेव, विश्वामित्र, नारद, भृगु, अत्रि इत्यादि जो मुनि बैठे थे उनसे कहा, हे साधु, जो कुछ मैंने सिद्धांत के वचन कहे हैं, इनमें न्यून या अधिक जो कुछ हो वह अब तुम कहो। जैसे जैसा स्वर्ण होता है वैसा ही अग्नि में दिखाई देता है, वैसे ही तुम कहो। तब सबने कहा, हे मुनीश्वर, ये तुमने परम सारांश वचन कहे हैं। जो तुम्हारे कथन को न्यून या अधिक जानकर उनकी निंदा करेगा, वह महापतित होगा। ये वचन परम पद देने वाले हैं। हे मुनीश्वर, हमारे हृदय में भी जो कुछ जन्म जन्मांतर का मैल था वह नष्ट हो गया है। हम तो पूर्ण ज्ञानवान थे, परंतु पूर्व जन्म जो लिए हैं उनकी स्मृति हमारे चित्त में थी कि अमुक जन्म हमने इस प्रकार पाया था।
और अमुक जन्म इस प्रकार पाया था, वह सब स्मृति अब नष्ट हुई है। जैसे अग्नि में डाला सुवर्ण शुद्ध होता है, वैसे ही तुम्हारे वचनों से हमारा स्मृति रूप मल नष्ट हुआ है। अब हम जानते हैं कि न कोई जन्म था और न हमने कोई जन्म पाया है। हम अपने ही आप में स्थित हैं। हे मुनीश्वर, तुम संपूर्ण विश्व के गुरु और ज्ञान अवतार हो, इसलिए तुमको हमारा नमस्कार है। राजा दशरथ भी धन्य हैं, जिनके संयोग से हमने मोक्ष उपाय सुना है। और यह राम जी साक्षात विष्णु भगवान हैं। इतना कह फिर वाल्मीकि जी बोले कि इसी प्रकार ऋषिश्वर और मुनीश्वर वशिष्ठ जी को परम गुरु जानकर स्तुति करने लगे। राम जी को विष्णु भगवान जानकर उनकी भी स्तुति की और राजा दशरथ की भी स्तुति की, जिनके घर में विष्णु भगवान ने अवतार लिया। फिर वशिष्ठ जी की अर्घपाद्य से पूजा करने लगे। आकाश के सिद्ध बोले, हे वशिष्ठ जी, तुमको हमारा नमस्कार है। तुम गुरु के भी गुरु हो। हे प्रभो, जो कुछ तुमने उपदेश किया है और जो कुछ उसमें युक्ति कही है, वह अर्थात ऐसे वचन वागीश्वरी भी कदाचित न कह सकें। तुमको बारंबार नमस्कार है और चतुर्द्वीप पृथ्वी के शासक राजा दशरथ को भी नमस्कार है, जिनके प्रसंग से हमने ज्ञान और युक्ति सुनी। राम विष्णु भगवान नारायण हैं, ये चारों भाई परमात्मा हैं, इनको हमारा प्रणाम है। ये चारों भाई ईश्वर हैं, इन पर विष्णु भगवान की दया है। ये जीवन मुक्त अवस्था धारण कर बैठे हैं। वशिष्ठ जी परम गुरु हैं और विश्वामित्र जी तप की मूर्ति हैं। वाल्मीकि जी बोले कि इस प्रकार जब सिद्ध कह चुके, तब वे फूलों की वर्षा करने लगे, जैसे हिमालय पर्वत पर बर्फ की वर्षा होती है और वह बर्फ से परिपूर्ण हो जाता है, वैसे ही वशिष्ठ जी पुष्पों से लद गए। आकाशचारी जो ब्रह्मलोक के वासी थे, उन्होंने भी उन पुष्पों की वर्षा की। सभा में जो ब्रह्मर्षि आदि बैठे थे, उनका भी यथा योग्य पूजन किया। इस प्रकार जब सिद्ध पूजन कर चुके, तब कई ध्याननिष्ठ हो रहे सबके चित्त शरत काल के आकाश सदृश निर्मल हो गए और वे अपने स्वभाव में स्थित हुए, जैसे स्वप्न की सृष्टि का कौतुक देखकर कोई जाग उठे और हंसे, तैसे ही वे हंसने लगे। तब वशिष्ठ जी ने राम से कहा, हे रघुवंशी रूप आकाश के चंद्रमा, अब तुम किस दशा में स्थित हो और क्या जानते हो? राम जी बोले, हे भगवन, सब धर्म ज्ञान के समुद्र तुम्हारी कृपा से मैं अब अपने रूप में स्थित हूँ और कोई कल्पना मुझे नहीं रही। अब मैं परम शांति पा गया हूँ। मुझको शेष विशेष कोई नहीं दिखता, केवल अपना रूप ही पूर्ण दिखता है। अब मुझको कोई संशय नहीं रहा और इच्छा भी कुछ नहीं रही। मैंने अब परम निर्विकल्प पद पाया है और कोई कल्पना मुझे नहीं फुरती।
जैसे नील, पीत आदि उपाधि से रहित स्फटिक प्रकाश पाता है, तैसे ही मैं निरुपाधि स्थित हूँ और संकल्प विकल्प उपाधि का अभाव हो गया है। अब मैं परम शुद्ध हो गया हूँ, मेरा चित्त शांत हो गया है, मेरी चेष्टा पूर्ववत होगी, पर निश्चय में कुछ न उत्थान होगा। जैसे शिला में प्राण नहीं जगते, वैसे ही मुझमें द्वैत कल्पना कुछ नहीं फुरती। हे मुनीश्वर, अब मुझको सब आकाश रूप दिखता है, शांत रूप होकर परम निर्वाण हूँ। भिन्न भाव से जगत मुझको कुछ नहीं भासित होता, सब अपना रूप ही दिखता है। अब जो कुछ तुम कहो वही करूँ, अब मुझको कोई शोक नहीं रहा। राज्य करना, भोजन, छादन, बैठना, चलना, पान करना आदि कर्म जैसे तुम कहो वैसे ही करूँ। तुम्हारे प्रसाद से मुझको सब समान है। इति श्री योग वासिष्ठे निर्वाण प्रकरणे विश्राम प्रकटीकरणम नाम द्विशताधिकैकोनाशीतितमः सर्गः। वाल्मीकि जी बोले, हे भरद्वाज, जब राम जी ने ऐसे कहा तब वशिष्ठ जी बोले, हे राम, बड़ा कल्याण और प्रसन्नता की बात जो तुम अपने आप में स्थित हुए हो। अब तुमने यथार्थ जाना है। अब और जो कुछ सुनने की इच्छा हो सो कहो। राम जी बोले, हे संशय रूपी अंधकार के नाशक सूर्य और संशय रूपी वृक्षों के नाशक कुठार, अब तुम्हारे प्रसाद से मैं परम विश्रांति को प्राप्त हुआ हूँ और जागृत, स्वप्न, सुषुप्ति की कलना से रहित हूँ। जागृत जगत भी मुझको सुषुप्ति सा भासित होता है और कुछ श्रवण करने की मुझे इच्छा नहीं रही। अब परम ध्यान मुझको प्राप्त हुआ है, अर्थात आत्मा से भिन्न कुछ वस्तु नहीं दिखती। मैं आत्मा अज, अविनाशी, शांत रूप और अनंत सदा अपने आप में स्थित हूँ। ऐसे मुझको मेरा नमस्कार है। अब प्रलय काल का पवन चले, समुद्र उमड़े और नाना प्रकार के क्षोभ हों तो भी मेरा चित्त स्वरूप से चलायमान न होगा। जो त्रिलोकी का राज्य मुझे प्राप्त हो तो भी मेरे चित्त में हर्ष न उपजेगा। मैं सत्ता समान में स्थित हूँ। वाल्मीकि जी बोले, हे भरद्वाज, जब इस प्रकार राम जी ने कहा तब मध्यान्ह का सूर्य सिर पर आ गया। राजा तो रत्न और मणियों के भूषण पहनकर बैठे थे। उन मणियों की कांति किरणों से अति विशेष हुई और सूर्य के साथ एक हो गई, मानो ऐसे वचन सुनकर नृत्य करती हो। तब वशिष्ठ जी ने कहा, हे राम, अब हम जाते हैं, क्योंकि मध्यान्ह की उपासना का समय है। अगर कुछ तुम्हें पूछना हो तो कल फिर पूछना। तब राजा दशरथ पुत्रों सहित उठ खड़े हुए और वशिष्ठ जी का बहुत पूजन किया। जो ऋषिश्वर, मुनीश्वर और ब्राह्मण थे, उनका भी यथा योग्य पूजन किया। और मोती और हीरों की माला, मोहरें, रुपए, घोड़े गौ, वस्त्र भूषण आदि जो ऐश्वर्य की सामग्री है, वह अर्पण की। जो विरक्त संन्यासी थे, उनको प्रणाम करके प्रसन्न किया और जो राजर्षि थे, उनका भी पूजन किया। तब वशिष्ठ जी उठ खड़े हुए, परस्पर सबने नमस्कार किया और मध्यान्ह के नौबत नगाड़े बजने लगे। सब श्रोता उठकर विचरने लगे। कोई चले जाते थे और कोई शीश हिलाते, कोई हाथ की उंगली नचाते, नेत्रों की भौहें मटकाते, परस्पर चर्चा करते जाते थे। इस प्रकार सब अपने स्थानों को।